पिटा, short notes बनाने के लिए ना सही तरीका आना चाहिए बहुत सारे बच्चों को यह लगता है कि सर्फ जैसे जैसे आप chapter पढ़ा रहे हो हम साथ-साथ उसके short notes concise form में बनाते जा रहे हैं तो वो सही तरीका नहीं है मैं आपको बताता हूँ सही तरीका क्या होता है short notes बनाने का सबसे पहली बात जब आपका chapter बिलकुल बढ़िया तरीके से clear हो गया है आपने सारी practice कर ली है DPP, extra questions, PYQ, सब लगा ली है ना वो सही time है उस chapter के short notes बनाने का दूसरी बात short notes के अंदर आपको बहुत detail नहीं लिखनी होती है आप keywords लिखे, आप to the point बाते लिखे आप जो भी star points होते हैं वो लिखे इसके अलावा जब भी आप कोई practice करते हैं कुछ questions ऐसे होते हैं जो आपको पूरा chapter का सार दे देते हैं या फिर बहुत important पड़ा समझा देते हैं वो भी आपके short notes में शामिल होना चाहिए और most important last में short notes के space जरूर रखिए थाकि आप नई information उसमें add कर पाए ठीक है? तो इसी तरीके से short notes बनाने हैं आप